हेलो फ्रेंड्स वैलकम टू इंफिनिटी अकेडमी फ्रेंड्स आज हम करेंगे जनरल अवेरनेस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेस्टेंज जो की स्सी छी एचसल के एक्जैम के लिए इंपॉर्टेंट है आज इसका ये पार्ट फोर है पार्ट वन टू और थ्री मैं अल्रे स्मारक के स्मूव है तो ये जो है स्मारक के स्मूव वो है करनाटका में स्कॉप्शन रहेगा फर्स्ट करनाटका नेक्स्ट क्वेस्टन है विच मूवी है नाशनल फिल्म अवार्ड पर वेस्ट फीचर फिल्म तो जिसने नाशनल अवार्ड नहीं जीता है वो है तारे जमीन पर सेकंड अप्शन नेक्स्ट क्वेस्टन है बंबूसर बंबूसर देंड्रोकलमस इस साइन्टिफिक नेम ऑफ बंबूसर देंड्रोकलमस डैस का विगयनिक नाम है तो इसका जो साइन्टिफिक नेम है वो है बंबू बंबूसर देंड्रोकलमस का बंबू थर्ड अप्शन नेक्स्ट कुष्टन है असीनोनेक्स जूप्टस इस साइन्टिफिक नेम ऑफ असीनोनेक्स जूप्टस डैस का विगयनिक नाम है इसका जो विगयनिक नाम है वो है चीता थार्ड ओप्शन नेक्स्ट क्वेश्चन है अटोमिक नमबर विच आफ दाफ फॉलॉविंग एलिमेंट इस ग्रेटर दैन अफ जिंक तो जिंक का होता है 30 उसके बार जो अटोमिक नमबर आता हूँ आता है ब्रोमाइन का 35 तो जिंक से ज़्यादा जो होता है ब्रोमाइन का 35 नेक्स्ट क्वेश्चन है वो होती है वो होती है सर्च इंजन अप्टिमाइजेशन सेकिंड अप्टिमाइजेशन सेकिंड अप्टिमाइजेशन नेक्स्ट क्वेश्टन है चैंग लो इस फोक डान्स और चैंग लो डैश का एक लोक नमित्य है तो इस फोक डान्स और नागलेंड नागलेंड का यह जो है लोकल डान्स है नेक्स्ट क्वेशन है थे लो अफिमाइड इस बस्तों पीपल तो जो लोफ़ इमाइड दाट इस बस्तों अफिस्ट नग दृक्शन वार वर इस फोट आप्स ऐस आप्स पूट पाूट अब्स्टन जितना किसी चीज का जो प्राइज और गिरेगा तो लोग सोचते कि उसको ज्यादा ख्योदा चाहे बाई मोर कुट Second option Next question लेखते है The ozone layer is mainly found in the lower portion of ozone पर्थ मुख्यर रूप से नीमन भाग में पाया जाता है तो यह पाया जाता है stratosphere में First option, stratosphere Next question है Ranthambore Tiger Reserve is in which state तो Ranthambore Tiger Reserve किस राजय में है तो यह है हमारा राजय स्थान में First option Next question है How many union territories are there in India भारत में कितने शंग सासित या केंदर सासित पर्देश है तो इंडिया में जो है वो seven union territories है UT है Next question है Hard coal containing little volatile matter is called थोड़ा थिर्था वाड़ा एक कठिन कोईले को डैश को लाया जाता है तो इसको हम बोलते हैं anthracite Second option इसको हम बोलते हैं anthracite Next question है Port of Spain is the capital city of Port of Spain dash का राजधनी शहर है तो यह जो है यह तिर्नीदाद और तोबेगो तिर्नीदाद और तोबेगो Fourth option Next question है चनक्या बालबा Chief Advisor of चनक्या डैश का मुख्या सलाकार था तो चनक्या जो Chief Advisor था वो था चंदरकुप्त मौरय का Second option Next question है Battle of हल्दी घाटी in 1576 बाज़ फॉर्ट बिट्वीन अकबर एंड 1576 में हल्दी घाटी की लडाई अकबर और डैश बीच लड़ी गई तो हल्दी घाटी की लडाई जो थी अकबर और महाराना परताप के बीच में लड़ी गई थी Second option महाराना परताप तो next question है who invented जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग लैंग वेज्वेज जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रैमिंग भाषा का विसकार किस ने किया तो इसका जो invention किया है जावा स्क्रिप्ट को किया है Brandon H ने First option नेक्स्ट क्वेस्टन है human being's hearing range is मनुष्यों की सुनवाई सीमा डैश है तो जो human है वो 20 से 20 hertz तक सुन सकते है 20 से 20 hertz नेक्स्ट है विच स्टेट है थाइस्ट लोकसभा सीट्स इन इंडिया किस राज्य में भार्क में सबसे अधिक लोकसभा सीटे है तो जो सबसे जादा जो सीटे है वो है उत्तर परदेश में थर्ड ऑप्शन नेक्स्ट कोश्चन है नेक्स्ट कोश्चन है अंधरा परदेश की संस्थिय सीटों की संख्या लोकसभा की डैश है तो जो लोकसभा की जो है सीट्स है अंधरा परदेश की वो है 25 फॉर्थ ऑप्शन नेक्स्ट कोश्चन है नमर आफ प्लेयर्ज इन कबढधी टीम इस कबढधी टीम में खिलाडियों की संख्या दैश है तो ये है 7 साथ खिलाडी होते हैं कबढधी टीम में नेक्स्ट कोश्चन है फॉर्थ ऑफ इन्डिया फ्मिडनाइट तो मिलेनियम भारत मिडनाइट तो मिलेनियम का लेखत कौन है तो इसका जो राइटर है इन्डिया फ्मिडनाइट तो मिलेनियम का वह शशी थरूर तो थर्ड ऑप्शन शशी थरूर नेक्स्ट कोश्चन है डेकेन एज हाव मैनी हाइड्रोजन एटम्स डेकेन में कितना हाइड्रोजन प्रमान होते हैं तो डेकेन का मतलब होता है ट्वेंटी टू फर्स्ट ऑप्शन बाईस नेक्स्ट दा पेल यलो कलर अफ यूरीन इस ड्यू तो दा प्रेजेंस आफ विच पिगमेंट तो जो हमारे यूरीन में पीला कलर होता है वो होता है यूरो क्रोम की प्रेजेंस में फर्स्ट ऑप्शन यूरो क्रोम की प्रेजेंस से ही पीला कलर जो है यूरीन में होता है नेक्स्ट क्वेस्टिन है हाइस्ट सिविलियन ओनर रिसीब्ड बाइ शवाना आजमी इस शवाना आजमी द्वारा प्राप्त सर्वोच नागरिक समान डैश है तो शवाना आजमी को जो है सबसे बड़ा जो ओनर मिला था वो मिला था पदमा भूशन का पदमा मुशन का तो दूसरा ओप्शन नेश्ट विच्ट फोर्ट इस ऑल्सो नून एज गोल्डन फोर्ट किस कीले को गोल्डन कीला भी कहा जाता है तो जैसल मेर को जो है हम गोल्डन फोर्ट भी बोलते हैं फोर्ट ऑप्शन जैसल मेर तो फ्रेंड्स यह थे आज के कुछ इंपोर्टेंट क्वेस्चन्स जनल अवेरनेस के ऐसे ही और भी वीडियो आपके लिए आगे लेके आएंगे अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हूँ तो चैनल को स्प्राइब को ना वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूले और न्यू वीडियो की नोटिफ्केशन के लिए नोटिफ्केशन बेल पे क्लिक करना ना भूलें ज़िटは क्तों मतनुत्rel становится ही अगर पाज आपके लेको